दोस्तों स्वागत है आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी को मैं बता दूं, दो रुपये का एक कॉइन और बीस रुपये का एक नोट के बारे में लेके आ चुके हैं। इस दो रुपये का एक कॉइन के बदले आपको मिल सकता है एक लाख बीस हज़ार से लेकर एक लाख पचास हज़ार रुपये तक, या फिर अगर आपको कलेक्शन भी करना है तो आपको खर्च करना पड़ सकता है इस एक कॉइन के लिए एक लाख बीस हज़ार से एक लाख पचास हज़ार रुपये तक। वहीं जो बीस रुपये का नोट है उसको आपको सेल करना है तो उसको आपको मिल जाएगा दो हज़ार से पच्चीस सौ रुपये। अदरवाइज़ आपको अगर अपने कलेक्शन के लिए बीस रुपये का कॉइन जो नोट है वो परचेज भी करना है तो भी आपको खर्च करना पड़ सकता है दो हज़ार से लेकर पच्चीस सौ रुपये तक। तो इन्हीं दोनों नोट्स एंड कॉइन्स के बारे में पूरा कंप्लीट डिटेल हम बात करेंगे, कौन सा वो कॉइन है, क्या मिंटिंग ईयर है, कहाँ मिंट हुआ है, या फिर क्या स्पेसिफिकेशंस है, क्या कोमेमोरेटिव कॉइन है, ये एक एक चीज़ें आप सभी से डिटेल में बात करेंगे। और जो बीस रुपये का नोट है उसके बारे में कंप्लीट डिटेल में हम लोग जाएंगे। उसके बाद आपको बताएंगे किस तरह से आप सेल करेंगे, किस तरह से बाय करेंगे, वो भी चीज़ें आप सभी के साथ शेयर करने वाले हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे, इस तरह के न्यूमिस्मेटिक हर सही खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए, वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप फेसबुक पे। साथ ही वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए आप सभी के पास अपने rare collection में कौन से कौन से नोट्स एंड कॉइन्स अवेलेबल है फिलहाल में। दोस्तों देखिए, बेसिकली ये जो दो रुपये का कॉइन है ये कोमेमोरेटिव कॉइन है। तो आपको मन में ये सवाल आ रहा है कोमेमोरेटिव कॉइन होता क्या है, तो बेसिकली आपको बता दें, सिंपल सा मैं बता दूं आपको, किसी भी स्पेशल डे या स्पेशल प्रोग्राम हो गया या स्पेशल कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करने के लिए जो कॉइन्स ढलाई किए जाते हैं उनको कोमेमोरेटिव कॉइन कहा जाता है। तो आज बेसिकली जो दो रुपये का कॉइन हम लेके आ चुके हैं ये कोमेमोरेटिव कॉइन है। तो कौन सा कॉइन है डिटेल बताएंगे, उसका डिटेल्स क्या है वो भी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ जो बीस रुपये का नोट्स है उसकी डिटेल भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो वीडियो में बिल्कुल अंत तक बने रहिएगा। वीडियो जरा से भी अच्छा लगता है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दो रुपये का जो कोमेमोरेटिव कॉइन है उसके बारे में। दोस्तों वीडियो के स्क्रीन पे आप सभी को देखने को मिल रहा होगा लैंड वाइटल रिसोर्स का ये कॉइन है, आप लोग देख सकते हो स्क्रीन पे। कॉइन का अगर एक साइड में हम बात करें तो यहाँ पे अशोक स्तंभ है, उसके जस्ट नीचे सत्यमेव जयते लिखा हुआ है, उसके जस्ट नीचे डिनोमिनेशन टू लिखा हुआ है और लेफ्ट साइड में भारत रुपए, उसके बाद राइट साइड में इंडियन रुपीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है जो कि इंग्लिश में, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं उसके बैक साइड में। तो बैक साइड में यहाँ पे देख सकते हैं जो कॉइन है, कॉइन के बीचों बीच एक ट्री है और उसके नीचे पानी का सिंबल दिखाया गया है और उसके जस्ट नीचे 1992 यहाँ पे मिंटिंग ईयर लिखा हुआ है और वहाँ हिंदी में लिखा हुआ है भूमि मुख्य संसाधन लैंड वाइटल रिसोर्स, ठीक है ना, राष्ट्रीय भूमि संसाधन एकता। तो ये जो कॉइन है, आपका कॉइन का डिटेल आपको हमने बता दिया। ये कॉइन काफ़ी ज़्यादा रेयर है और सबसे पहले बता दें ये कॉइन एक्चुअली कॉमन सर्कुलेशन के लिए नहीं था, लेकिन कॉमन सर्कुलेशन में ये कॉइन आ चुका था क्योंकि इसमें जो नोट्स में कॉइन में घिसावट था, इससे ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है ये कॉइन कॉमन सर्कुलेशन में आ गया था। देखिए, भूमि संसाधनों के वैज्ञानिक प्रबंधन के संरक्षण और संवर्धन के लिए जागरूकता अभियान के एक भाग के रूप में 15 से 21 नवंबर 1992 तक राष्ट्रीय संसाधन संरक्षण सप्ताह मनाया गया था। आप लोग देखो 15 से 21 नवंबर 1992 तक राष्ट्रीय संसाधन संरक्षण सप्ताह मनाया गया था।
इस घटना को मनाने के लिए कोलकाता टकसाल द्वारा दो रुपये का सिक्का चलाया गया था। यानी कि कोलकाता मिंट द्वारा ये जो इवेंट था इसको चलाने के लिए कोलकाता मिंट द्वारा दो रुपये का ये सिक्का रिलीज़ किया गया था। ऐसा माना जाता है कि ये सिक्के सार्वजनिक प्रचलन के लिए जारी नहीं किए गए थे। मतलब माना तो ये जाता है कि ये कॉमन सर्कुलेशन के लिए जारी नहीं किया गया था, लेकिन सिक्के पर काफ़ी घिसावट यह स्पष्ट है, जिसमें पता चलता है कि कुछ टुकड़े चलन में आ गए होंगे, यानी कि कुछ पोर्शंस यानी कुछ कॉइन्स जो है चलन में आ गए होंगे। यह गणतंत्र भारत के सिक्कों में सबसे दुर्लभ प्रचलित सिक्कों में से एक है, यानी कि रिपब्लिक इंडिया कॉइन में से सबसे रेयरेस्ट कॉइन में से एक कॉइन इसे माना जाता है। तो ये कॉइन आप लोग, आपको स्क्रीन पे देखने को मिल रहा होगा कि ये कॉइन जो है ये न्यू क्लासिकल न्यूमिस्मेटिक गैलरी के ओर से एक लाख बीस हज़ार से एक लाख पचास हज़ार रुपये तक इसका एस्टिमेट प्राइस लगाया गया है। लाइव प्रूफ के साथ आपको स्क्रीन पर देखने को मिल रहा होगा। तो ये कॉइन की अगर हम बात करें तो देखिए ईयर 1992 है, थीम इसका लैंड वाइटल रिसोर्स है, मिंट कोलकाता में हुआ था, वेट इसका 6 ग्राम है, ठीक है ना। तो ये इस सीरीज़ का ना दो रुपये का सबसे पहला कॉमेमोरेटिव कॉइन था, ये भी आपको ध्यान रखना है। इस सीरीज़ में दो रुपये का सबसे पहला कॉमेमोरेटिव कॉइन यही है। तो लैंड वाइटल रिसोर्स का कॉइन अगर आप सभी के पास है तो आप लोग इसको कमेंट सेक्शन में हमें लिखिए, क्योंकि ये दो रुपये का सबसे रेयर और पहला कॉमेमोरेटिव कॉइन है जो कि आपको एक लाख बीस हज़ार से एक लाख पचास हज़ार रुपये तक दे सकता है according to classical numismatic gallery. तो बस आपको क्या करना है, कमेंट सेक्शन में लिख देना है कि आप सभी के पास लैंड वाइटल रिसोर्स का ये कॉइन अवेलेबल है क्या। तो अब हम बात करेंगे जो हमारा दूसरा नोट है ट्वेंटी रुपीज़ का, तो वो नोट कौन सा है, तो स्क्रीन पर आप लोग देखिए बिल्कुल ध्यान से। दोस्तों ये जो स्क्रीन पे आपको दिख रहा है ट्वेंटी रुपीज़ का नोट, ये एक स्टार सीरीज़ का नोट है और ये नोट आपको दो हज़ार से पच्चीस सौ रुपये तक दिला सकता है। अब देखिए स्टार सीरीज़ का नोट में क्या क्या स्पेसिफिकेशंस होना चाहिए, ये चीज़ आप ध्यान रखो। तो नोट्स की फिजिकल ओवरव्यू की अगर हम बात करें तो एक साइड गांधी पोर्ट्रेट है और दूसरे साइड यहाँ पे वाटरमार्क है, ठीक है। और ये एक कॉमन सा नोट है, लेकिन इसमें क्या क्या चीज़ें आपको देखना है वो चीज़ आप ध्यान से रखो। इस नोट में एक एरर भी है, तो क्या है वो चीज़ आपको दिखाएंगे। देखिए इस नोट में सबसे पहले सबसे पहले आपको इस नोट में देखना है इसका जो ईयर है वो होना चाहिए 2013। उसके बाद इसमें जो प्रीफिक्स है वो है जीरो जीरो एन, उसके बाद इंसर्ट इसमें होगा ई, उसके बाद सीरियल नंबर यहाँ पे स्टार्ट होगा star five seven one two five three. एक चीज़ ध्यान रखना है, ये जो सीरियल नंबर है वो स्लाइडली शिफ्टेड है ऊपर के साइड। आप अगर ध्यान से स्क्रीन में देखोगे तो ये जो सीरियल नंबर है star five seven one two five three और जो प्रीफिक्स है जीरो जीरो एन, वो ऊपर वाला और नीचे वाला भी हल्का सा ऊपर की ओर शिफ्टेड आपको देखने को मिल जाएगा। और इसका जो इंसेट है ई, ई इंसेट जो है वो अपने जगह पे बिल्कुल प्लेस है। तो ये चीज़ इसमें देखना है आपको। अगर आप सभी के पास टेन रुपीज़ का नोट है तो उसमें आप लोग ये ध्यान लगाओ कि जो नोट है उसका सीरियल नंबर क्या स्लाइडली शिफ्टेड है, और अगर शिफ्टेड है तो उसका वो स्टार सीरीज़ का है, और स्टार सीरीज़ का अगर होगा तो आप लोग वहाँ पे देखिए प्रीफिक्स जीरो जीरो एन, उसके बाद इंसर्ट ई जो कि अपने प्लेस पे प्लेसमेंट है, उसके बाद यहाँ पे सीरियल नंबर होगा star five seven one two five three. तो ये नोट अगर आप सभी के पास है तो आपको ये दिला सकता है दो हज़ार से पच्चीस सौ रुपये तक। तो आप लोगों को सिंपली क्या करना है, कमेंट कर देना। तो यहाँ पे दोस्तों प्रूफ के साथ आप सभी को एक दो रुपये का लैंड वाइटल रिसोर्स का कॉइन दिखा है जो कि 120 से 150 अब तक मिल सकता है। और वहीं अगर आपको परचेज़ भी करना है तो उस कॉइन के लिए आपको 120 से 150 तक खर्च करना पड़ सकता है। और यहाँ पे जो दो बीस रुपये का जो ये स्टार सीरीज़ का कॉइन है जो कि वो भी आप सभी को दिखाया हमने with proof according to classical numismatic gallery, उसको भी अगर आपको सेल करना है तो दो हज़ार से पच्चीस मिल सकता है। वहीं अगर परचेज़ करना, अपने कलेक्शन के लिए परचेज़ करना है तो आपको दो से पच्चीस तक खर्च करना पड़ सकता है। तो और देखिए अब बात आती है कि आप इसको कैसे सेल करोगे या फिर कैसे परचेज़ करोगे। तो नोट्स एंड कॉइन्स के एग्जीबिशंस लगते हैं बड़े-बड़े शहरों में, बड़े-बड़े सिटीज़ में, तो टाइम टू टाइम ये एग्जीबिशंस लगते हैं। तो एग्जीबिशंस के लिए आपको सिंपली क्या करना, वेट करना है। अगर आप सभी के पास ये जो स्पेसिफिकेशंस हमने बताया ये नोट्स एंड कॉइन्स अगर अवेलेबल है तो आप लोग एग्जीबिशंस के लिए वेट करो। आने वाले टाइम में जब भी एग्जीबिशंस होगा आपको चैनल के द्वारा अपडेट दे दिया जाएगा और उन एग्जीबिशंस में जाके इन नोट्स एंड कॉइन्स को सेल कर सकते हो या फिर अपने कलेक्शन के लिए परचेज भी कर सकते हो। डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आपको सेल करना है या परचेज करना है। तो और दूसरे कोई भी जो आपके कमेंट सेक्शन में जो फ़ोन नंबर देके आपको बोलते हैं कि हम एक कॉइन बायर हैं, हम आपसे सेल करेंगे, आप, आपका नोट्स एंड कॉइन्स परचेज करेंगे, तो उनके झांसे में बिल्कुल ना आए, क्योंकि वो बिल्कुल फ्रॉड एंड फेक है। तो अब अगर आप लोग वाकई में सेल या फिर परचेज करना चाहते हो तो एग्जीबिशंस का वेट करो। तो यही था आज की वीडियो में, उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद लाइक शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Welcome, thanks for watching.
दोस्तों स्वागत है आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में आप सभी को बता दूं, दो रुपए का एक कॉइन और बीस रुपए के नोट के बारे में लेकर आ चुके हैं। इस दो रुपए के एक कॉइन के बदले आपको।